मुर्गा की अकल ठिकाने एक समय की बात है एक गाउं में धेर सारे मुर्गे रहते थे गाउं के बच्चे ने किसी एक मुर्गे को तंग कर दिया था मुर्गा परिशान हो गया इसने सोचा अगले दिन सुबह मैं आवाज नहीं करूंगा सब सोते रहेंगे तब मेरी एहमियत बाकी सबको समझ में आएगी और मुझे तंग नहीं करेंगे मुर्गा अगले सुबह कुछ नहीं बोला सभी लोग समय पर उठकर अपने अपने काम में लग गया इस पर मुर्गा समझ में आ गया कि किसी के बिना कोई काम नहीं रूशकता सबका काम चलता रहता है इससे हमें यह सिक्षा मिलती है कि गमन नहीं करना चाहिए आपकी एहमियत लोगों को बिना बताए पता चलता है